आज का हमारा टॉपिक है environmental carrying capacity, वातावरण वहन क्षमता। Environmental carrying capacity को एल्डो लियोपोल्ड ने 1933 में कॉइन किया था। Carrying capacity is the maximum population in a habitat can support indefinitely. किसी भी हैबिटेट में ज़्यादा से ज़्यादा population को सपोर्ट करना अनिश्चित रूप से carrying capacity कहलाता है। Population exceeds it for long periods, degrades its environment and reduce future carrying capacity. Population लंबे समय के लिए बढ़ती है, वातावरण को घटाती है और फ्यूचर carrying capacity को कम करती है। Carrying capacity of an environment with regard to a biological species is the maximum population of size of species that the environment can sustain indefinitely given the food, habitat, water and other requirements in the environment. वातावरण की वहन क्षमता भौगोलिक स्पीसीज के ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ने पर होती है, जिसको वातावरण, फूड, हैबिटेट, वाटर और अदर रिक्वायरमेंट्स की जो चीज़ें होती हैं वो देकर उनको सस्टेन करवा सकता है। Below carrying capacity population typically increase while above they typically decrease in growth curve. Carrying capacity को हम ऐसे समझेंगे कि सपोज कीजिए किसी क्लास में 20 बच्चे हैं और बैठने के लिए एक चेयर 10 है। अब क्या होगा? अब या तो बच्चों को बीच में कंपटीशन होगा बैठने के लिए, या फिर वे चेयर्स को आपस में शेयर करेंगे, और इसे शेयर करने को carrying capacity कहा जाता है। अब ये carrying, carrying capacity किसकी हुई? ये carrying capacity क्लास की हुई, क्योंकि क्लास में ही तो बैठेंगे ना बच्चे। मतलब कि कहने का ये है कि एक्ट तो कोई और करता है लेकिन इफेक्ट किसी और पर पड़ता है, इसे ही carrying capacity कहा जाता है। The carrying capacity of environment may vary for different species and may change over time. वातावरण की वहन क्षमता बहुत सारी स्पीसीज को वहन करती है और समय के साथ साथ बदलती रहती है। Factors that influence the carrying capacity in the environment. Factors जो कि वातावरण में carrying capacity को प्रभावित करते हैं, जैसे कि food availability, water supply, environment conditions, living space. अब जैसे जैसे population ज़्यादा होगी तो फूड अवेलेबिलिटी भी कम होगी, वाटर सप्लाई भी कम होगी, environment कंडीशन भी कम होगी और लिविंग स्पेस भी कम होगी। और अगर population इंक्रीज लिमिट में हो रहा है, मतलब कि स्टेबल फैक्टर्स में, स्टेबल टाइप में, तो फूड अवेलेबिलिटी में भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, वाटर सप्लाई में भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, और ना ही environmental कंडीशंस में और ना ही लिविंग स्पेस में।
ये देखिए, ये है हमारा डायग्राम carrying capacity का, जो कि इसको हम कर्व टाइप भी बोलते हैं। ये जो लाइन है ये हमारी carrying capacity को शो करती है, ये population को और ये टाइम को। अब देखिए जो population है वो धीरे धीरे इंक्रीज हो रही है, यहाँ पर धीरे धीरे इंक्रीज हुई, या फास्ट इंक्रीज हुई और ये स्लो, और यहाँ पर जाकर ये स्टेबल हो गई, यहाँ पर मतलब लिमिट में एक तरह स्टेबल। और अगर ये जो ग्रोथ है ये ऊपर हो जाएगी, मतलब कि इस लाइन से ओवर हो जाएगी, तो इन सभी में अब कमी आ जाएगी। और अगर ये इससे नीचे रही फिर कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, फिर तो अपने लिए सब चल ही रहा है। मतलब कहने का ये है कि जो ये population ग्रोथ है अगर इस carrying capacity लाइन से नीचे रहेगी तो food availability, water supply, environmental conditions और लिविंग स्पेस में कोई कमी नहीं होगी। लेकिन अगर ये लाइन carrying capacity से ऊपर बढ़ जाती है तो food availability, water supply, environmental condition और लिविंग स्पेस और अदर एसेंशियल रिक्वायरमेंट्स में कमी आ जाती है और उन सभी के बीच आपस में कॉम्पिटिशन हो जाता है।